दोस्तों लंबे से समापका बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ वेश्व हुए तो आज किस वीडियो में जानने वाले हैं कि VLC मीडिया प्लेयर को अपडेट कैसे करते हैं यानि कि जो भी करेंट लेटेस्ट वर्चन है उससे आप अपना VLC मीडिया प्लेयर कैसे अप्लेट कर सकते हैं तो आज किस वीडियो में जानेंगे तो कहीं चाहिए करने वीडियो लास तक देखते रही है तो दूस्तों से पहले वीडियो करूँ अकर चैनल सब्सक्राइब न कर तो सब्सक्राइब कर ले हैं कुछ नहीं शीकने के लिए तो चलिए आई शुरू करते हैं वीडियो और जानते की कैसे अपडेट करते हैं VLC मीडिया प्लेयर ठिक है तो जैसे कि देखिए मैंने VLC मी करना है उसके बाद नीचे दिखे यह लिखा हुआ है पहला option है help दूसरा है check for updates दीसरा है about यानी shift 1 ठीक है check for updates पर click कर दीजे अब यह देखिए यह चक कर रहा है कि update available है कि नहीं है यह सारे आपके अगर आपके internet speed अच्छी है तो यह जल्दी पिक कर लेगा थोड़ा time लगाता है ठीक है थोड़ा सब्सक्राइब करिए यह देखिए यह आगया आप यहाँ पर क्या कर रहा वीडियो लैंड एंड व्लसी डिवल्पेंट टीम प्रेजेंट व्लसी 3.0.8 वर्जन जो है व्लसी यह देखिए यह लिखा हुआ है इसको क्लिक करिए और यह आपका अपडेट शुरू हो जाएगा यहां से चीक है बहुत जादा टाइम लगता है छोटा सा ही होता है जल्दी हो जाएगा यह देखिए यह दाउनलोड हो गया अब यह आपसे कह रहा है कि न्यू वर्सन इंस इसको आप इंस्टाल कर दीजिए दो यह देखिए इंस्टाल होना शुरू हो गया बस इस पर नेक्स्ट कर दीजिए यहां से नेक्स्ट कर दीजिए और यह फाइल आपके इंस्टाल होना शुरू हो जाएगी यहां से फिनिश कर दीजे और यह आपका यहां पर लोग करके आ गया तो इस तरह से आप आप वेल्सी मीडिया पर इंस्टाल कर सकते हैं जो भी लेटेस्ट वर्जान हो ठीक है तो आपको वीडियो पसंद रहा हुगा अगर कुछ फ्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा मिलते हैं नेक्स इंटस्टिंग वीडियो में किलते हैं नगानाय स्टे टेक कि है ज़रे